यहां पर होगा जिसमें हमारे अतिथियों का स्वागत होगा तो कभी कुमार विश्वास ने भी अपनी कविता से लोगों का दिल जीता धतिया भी महतसब हुआ है मैं इस धतिया की पुणने भूमी पर उस महामाई की भूमी पर जिसकी एक क्रपा का ठाक्ष से सडक के एक किनारे भिक्षु की मुद्रा में खड़ावा व्यक्ती राजसत्ता के सीश पर पहुँच जाता है मैं उस माई के दर्बार में खड़ा हुआ मैं पिछले 32-33 वरशों से मध्यप्रदेश आता हूँ यहां लहार से लेकर भिंड तक और खुरई से लेकर अशोक नगर तक ऐसी कोई छोटी बड़ी जगे नहीं है जहां मैंने अपने कविता का बच्चपन ना तराशा हो लेकिन बहुत सारे बच्चों के बीच भी किस बच्चे को लाड़ से उठाकर कब गले से लगाना है यह उस बच्चे की शुष्टा और चपलता पर नहीं मा के अनुराग पर निरभर करता है मैं आज यह अनुभाव करता हूँ कि इतने वर्षों की साधना कराकर आज माई ने सोचा कि अभी यह लड़का इस काबिल हो गया है एक विशे तो इसलिए है कि यह पुन्य भूमी है यह दैव भूमी है भारत की सीमाओं के उपर अगर किसी भी चीन निशा से कोई अराजक आख उठ जाए और व्यवस्था भी कमजोर हो जाए तो इस मिट्टी से वो प्रतापी आवाज निकली है जिसने विदेशीयों को प पराबाओ किया है यह वो जमीन है और दूसरा इसलिए भी कि बुंदेल खंड का यह पुरा कंचल मेरे मन प्राण में बसता है आज इस मंच पर यह हमारी एक कवेत्री बोवन मोहिनी यह गीत पड़ती है मैं भी गीत पड़ता हूं बुंदेल खंड जब जब जाता हूं लो मेरे पास जहांसी से फोन आ रहे थे बुंदेला जी पता नहीं आ पाई के नहीं आ पाई ग्वालियर से फोन टिकेट दिलवा दो हमने का टिकेट नहीं है ओपन है तो ओपन है तो बोले जगे दिलवा दो और सच में हरफन मौला शब्द तो सुना होगा न आपने हरफन मौला सुनाएं के नहीं सुना आज हरफन मौला व्यक्ति भी देखो ये अपनी दतिया का सोभाग है और कुमार भाई आपके आने के पहले क्या फेस्बुक बाटस है और क्या आपकी कब्ताइश चल रहीं थी बहुत स्वागत करता हूं बहुत बंदन करता हूं बहुत बंदन करता हूं कोई गलती हो तो छमा करती रहना बहुत धन्यवाद बहुत बहुत आभार मानिय मंती जी और अब यह मंच पूरी तरह से हम कभियों के को समर्पित करते हैं और मैं अन्रोध करता हूं पुरते एक व्यक्ति से कि वह आभार